Hello everyone, welcome to the channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आपने कल के क्वेश्चंस कर लिए होंगे। तो हमारी जो ये सीरीज चल रही है, जो भी फ्रैक्शन वैल्यू है, फ्रैक्शनल में जो भी ये नंबर्स होते हैं उनको कैसे हम एडिशन करते हैं, उसका एडिशन कैसे होता है वो हम देख रहे हैं इस सीरीज में। तो स्टार्ट करते हैं। ये एक छोटा सा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करके बताइएगा मुझे कि आपका आंसर क्या आया है। तो इससे पहले मैं भी सॉल्व कर देती हूँ। अगर चैनल पर नया है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए। ओके, स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो क्या है, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में अगर आपने देखा है तो आपको पता होगा इजीली कि कैसे इसको ऐड किया जाता है। तो हमको जो होल नंबर्स है सबसे पहले उसको ऐड कर लेना है, ठीक है। जैसे कि होल नंबर्स क्या है, एट है, ट्वेंटी सेवन है, और जो फ्रैक्शनल वैल्यू है जैसे कि two by four, six by seven, five by eight, four by five, ये क्या है, फ्रैक्शनल वैल्यू है, तो इसको हम अलग से ऐड करेंगे। तो जो होल नंबर्स है उसको मैं प्लस माइनस कर लेती हूँ, मतलब जो भी है प्लस रहेगा तो प्लस करूँगी, माइनस रहेगा तो माइनस कर दूंगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो माइनस के दो वैल्यूज हैं, एक तो माइनस ट्वेल्व है, दूसरा माइनस ट्वेंटी थ्री है। अगर इन दोनों को, दोनों एक ही कैटेगरी के हैं, ठीक है, माइनस की फैमिली अलग है, प्लस की फैमिली अलग है। ये जो यहाँ पे कुछ नहीं है साइन, इसका मतलब कि यहाँ पे प्लस डिनोट किया गया है। देखिए इतने क्लियरली कोई भी नहीं समझाएगा, ये जो स्कूल लेवल के बच्चे हैं उनको भी समझ में आएगा, इस लैंग्वेज में आपको समझा रही हूँ। यहाँ पे यहाँ पे कुछ नहीं है साइन, इसलिए इसका मतलब होता है कि यहाँ पे प्लस का साइन है। यहाँ ये वाला प्लस है, ये वाला प्लस है, ये वाला प्लस है, यानी कि ये तीनों एक फैमिली की हो गए, प्लस वाली फैमिली। अब आती है माइनस की फैमिली, ये minus twelve and minus twenty three, ये माइनस की फैमिली है, यानी कि ये दोनों फैमिली एक एक मेंबर, एक मे, एक मेंबर है, ये ये दोनों एक ही फैमिली के मेंबर है। तो इन दोनों को साथ में ऐड कर दूंगी तो क्या आ जाएगा, थर्टी फाइव आ जाएगा, minus thirty five, minus twelve, minus twenty three. करना तो ऐड ही होता है, लेकिन साइन ये माइनस की फैमिली से बिलोंग करते हैं, इसलिए यहाँ पे हमको माइनस लगाना पड़ता है। तो इन दोनों को जब मैं ऐड करूंगी तो माइनस थर्टी फाइव आएगा। <clears throat> अब प्लस की फैमिली को ऐड करना है, सत्रह, सत्ताईस और आठ। एक बात आप, आप नोटिस करोगे, अगर आप सिंप्लीफिकेशन को क्वेश्चंस को सॉल्व करते हो तो आपके माइंड में आ जाएगा कि सत्ताईस और आठ मिलके थर्टी फाइव ही होते हैं। जब आप ट्वेंटी सेवन और एट को प्लस करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा थर्टी फाइव। हाँ, इसको भी ऐड करेंगे, रिलैक्स, लेकिन मैंने इन दोनों को ही क्यों ऐड किया, क्योंकि plus thirty five minus thirty five ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो आंसर इसका निकलेगा जीरो। और ये जो सेवनटीन है, अगर इसमें प्लस सेवनटीन करते हो तो इसका आंसर सेवनटीन आ जाता है। आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। तो ये जो होल नंबर्स हैं इनको जब हम ऐड करते हैं, माइनस करते हैं, तो उसका आंसर जो अभी तक वैल्यू निकल के आई वो आई हमारी सेवनटीन। अब इसको हमको ऐड करना है, ये जो है हमारे फ्रैक्शनल वैल्यूज इनको ऐड करना है। तो जैसे कि मैंने बताया कि टू बाय फाइव नीचे जो डिनोमिनेटर है उसका जो हर वाला पार्ट होता है इसको अंश वाला अंश बोला जाता है ऊपर वाले पार्ट को, और नीचे वाले पार्ट को हर बोला जाता है। ऊपर वाले पार्ट को इंग्लिश में न्यूमरेटर बोला जाता है और नीचे वाला जो पार्ट होता है हर, उसको इंग्लिश में डिनोमिनेटर ऐसे बोला जाता है। तो जो डिनोमिनेटर है, जो हर वाला पार्ट है, अगर वो सेम है, ठीक है, अगर उसका नंबर सेम है तो ऊपर जो भी लिखा है उसको हम सिंपली ऐड कर देंगे। देखिए यहाँ पे टू बाय फाइव है, यानी कि यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है, यहाँ पे भी फाइव है, यानी कि टू बाय फाइव और फोर बाय फाइव का हम रिलेशन बना सकते हैं, प्लस माइनस कर सकते हैं क्योंकि नीचे एक ही नंबर है। तो यहाँ पे प्लस का टू बाय फाइव है, यानी कि प्लस टू है, और यहाँ पे माइनस ट्वेंटी थ्री के साथ है, यानी कि फोर बाय फाइव के साथ भी माइनस का साइन है। तो यहाँ पे प्लस टू बाय फाइव है यहाँ पे, और यहाँ पे माइनस फोर बाय फाइव है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, प्लस माइनस करना पड़ेगा। प्लस माइनस कैसे करते हैं हम लोग, जो बड़ा नंबर है <clears throat> सी अगर दो साइन दिया है, एक में प्लस दिया है, एक में माइनस दिया है, then you have to give the priority to the minus. आपको प्लस और माइनस अगर दो साइन दिया है तो आपको माइनस को ही सिलेक्ट करना पड़ेगा, माइनस ही करना है। उन दोनों नंबर्स के बीच में क्या रिलेशन होगा, माइनस का रिलेशन होगा। तो माइनस का रिलेशन होगा, यानी कि माइनस करना है हमको। तो किसमें से, बड़े नंबर्स में से छोटे नंबर्स को माइनस करते हैं, ठीक है। तो फोर में से टू को मैं माइनस करूंगी तो मुझे टू मिलेगा। क्या किया मैंने, माइनस ही किया, बड़े में से छोटे को माइनस किया। और जो साइन की बात आती है तो साइन क्या लगाते हैं, जो बड़े नंबर्स के साथ में साइन होता है उसी साइन को यहाँ पे हम अप्लाई कर देते हैं। I hope आपको कुछ समझ में आ रहा होगा कि फोर और टू यानी कि प्लस और माइनस अगर है तो आपको माइनस करना है। उसके बाद दूसरी बात, बड़े नंबर्स में से छोटे नंबर्स को ही माइनस करेंगे। तो फोर में से टू माइनस किया, टू आ गया। देन जो साइन आता है, जो साइन बड़े नंबर्स के साथ में है, बड़ा नंबर क्या है, टू और फोर में से फोर है, उसका साइन क्या है बड़ा नंबर का, माइनस है, इसलिए मैंने यहाँ पे माइनस लगा दिया। तो इसका आंसर आ गया मेरा माइनस टू बाई फाइव। जब इन दोनों को two by five and minus four by five को सॉल्व करते हैं तो इसका आंसर आ जाता है माइनस टू बाई फाइव। ओके, इन दोनों की कहानी खत्म। अब आगे क्या ऐड करना है हमको, सिक्स बाय सेवन, ये वो सिक्स बाय सेवन एंड ये माइनस का फाइव बाय एट है। देखो सिक्स बाय सेवन के साथ में प्लस है इसलिए मैंने यहाँ पे प्लस लिखा, फाइव बाय एट के साथ में यहाँ पे माइनस है इसलिए मैंने यहाँ पे माइनस लिखा। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब उसके बाद इन दोनों को जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारा आंसर तो ये आ गया, ठीक है। अब ज़्यादा खिचड़ी मतलब ये नहीं करूँगी मैं, आपको अच्छे समझ में आना चाहिए। तो इसका आंसर माइनस टू बाई फाइव अभी निकाला था हमने, इसको एज इट इज लिख लूंगी मैं six by seven and minus five by eight. अब मुझे क्या करना है, देखो नीचे कोई भी नंबर हमारा सेम नहीं है तो हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे इसको सॉल्व, कि हम उसको सेम बनाएंगे। अगर सेम रहता है तो as it is plus minus कर लेंगे, लेकिन अगर नीचे यानी कि हर वाला पार्ट अगर सेम नहीं है तो उसको हम लोग सेम बनाएंगे। तो कैसे बनाएंगे, पाँच में किसका मल्टीप्लाई करोगे कि नीचे ऐसा कौन सा नंबर है जिसके साथ आप मल्टीप्लाई करते हो तो नीचे जो है नंबर सेम सेम आना चाहिए, ठीक है। तो सात अठे छप्पन, ठीक है, सात पचे पैंतीस, ठीक है, तीनों को एक साथ में सॉल्व कर सकते हैं या फिर दो लो दो को लेके भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो पाँच आई के पाँच में अच्छा नंबर मैं मल्टीप्लाई करूंगी तो मुझे नीचे एक नंबर मिल जाएगा। यहाँ पे अगर सात का पाँच में थर्टी फाइव आएगा, यहाँ पे सात करूंगी तो थर्टी फाइव आएगा, लेकिन एट के टेबल में थर्टी फाइव नहीं आता है। तो इसका अब किसके नंबर, कौन से नंबर के साथ है मुझे मल्टीप्लाई करना है, देखो पाँच है तो पाँच का मल्टीप्लाई मुझे सब में करना ही पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद सात आ गया, उसके बाद अगर दो में लेती हूँ इसके अंदर से मुझे आठ ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सात अटे छप्पन ऐसा करना पड़ेगा मुझे, ठीक है। सात अटे छप्पन और छप्पन का मल्टीप्लाई पाँच में करोगे यानी कि अट्ठाईस और दस यानी कि दो सौ अस्सी आ जाएगा। यहाँ पे दो सौ अस्सी आना चाहिए नीचे वाले टर्म में, क्यों? क्योंकि पाँच सात आठ ज़्यादा अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है उसका लसावी मसावी जिसको बोला जाता है उसको एलसीएम और एचसीएफ ऐसा अगर उस टाइप में नहीं समझ में आ रहा है तो सिंपली आपको करना है कि फाइव सेवन एट नीचे जो भी आएगा इसके अंदर फाइव है तो बाकी क्या रह गया सेवन और एट, इसका मतलब कि मैं नीचे सेवन और एट से मल्टीप्लाई कर दूंगी यानी कि सात अटे छप्पन, ठीक है। तो इंटू फिफ्टी सिक्स आ गया। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे सेवन है, दो नंबर्स कौन से बच गए, पाँच और आठ, ये नंबर ये नंबर तो ऑलरेडी है ना इसके अंदर, तो पाँच और आठ नंबर यहाँ पे बच गए यानी कि पाँच अट्ठे चालीस, तो मुझे इसमें चालीस का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगेन यहाँ पे आठ है, तो दो दो नंबर कौन से लेने हैं हमको, फाइव एंड सेवन, तो सात पचे पैंतीस यानी कि पैंतीस का इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब नीचे जिस उसके साथ में जो भी हमने किया है ऊपर वाले के साथ में हम वही करेंगे, यानी कि नीचे वाले के साथ में हमने फिफ्टी सिक्स का मल्टीप्लाई किया है तो ऊपर भी हमको फिफ्टी सिक्स का मल्टीप्लाई करने का पड़ेगा। नीचे फोर्टी का मल्टीप्लाई किया है तो ऊपर भी हमको फोर्टी का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे एट के साथ में थर्टी फाइव को मल्टीप्लाई किया है तो यहाँ पर भी हमको थर्टी फाइव को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए नीचे क्या होने वाला है हमारा, सात अटे छप्पन और ये पाँच, यानी कि नीचे जो भी आप कैलकुलेशन करके देख लीजिएगा टू एटी ही इसका नंबर आने वाला है। तो नीचे सब में टू एटी अगर हमारा आ गया है तो हम उसको कॉमन ले लेंगे। यहाँ पे जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो टू एटी आएगा, इसको सात चौक अट्ठाईस देखो आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे पैंतीस है, डबल कर दूंगी तो मैं सत्तर आ जाएगा, सात चौक अट्ठाईस यहाँ पे टू एटी आ गया। नीचे मल्टीप्लाई करके देख लो आप टू एटी ही आने वाला है। अब बात आती है ऊपर वाले नंबर्स की, जो न्यूमरेटर है हमारा टर्म, तो छप्पन दूनी एक सौ बारह होता है। अब यहाँ पे माइनस है तो हमको यहाँ पे माइनस का साइन लगाना पड़ेगा। देन यहाँ पे 40 का मल्टीप्लाई किया है तो ऊपर भी 40 का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि छः दो छः चौक चौबीस, यानी कि 240 आ गया। एंड then पैंतीस पच्चीस कितना हो जाएगा, पाँच पचास पच्चीस एंड पाँच त्रिक पंद्रह, यानी कि वन सेवेंटी फाइव आ गया। वो भी माइनस का आने वाला है क्योंकि यहाँ पे माइनस लगा हुआ है। अब इसको हम सिंपली ऐड माइनस करेंगे। क्या करेंगे, देखो 240 है, इन दोनों को पहले मैं ऐड कर लूंगी। यहाँ पे सत्तर, ये सौ और ये सौ, दो सौ हो गए, ठीक है। तो ज्यादा मैं शॉर्टकट करूंगी तो ये समझ, ये वाला सौ और ये वाला सौ, दो सौ हो गए, और ये दो सौ यहाँ पे ये कैंसिल हो गया। अब बच्चे कितना, बारह और पचहत्तर। अब देखिए यहाँ पे बारह है और यहाँ पे पचहत्तर है, दोनों को ऐड कर दूंगी मैं, कितना आ जाएगा। <clears throat> अगर ये फोर्टी भी माइनस कर देती हूँ मैं, यानी कि फोर्टी को भी अगर यहाँ पे निकाल देती हूँ, ज्यादा फोर्टी अगर यहाँ पे प्लस है, देखो माइनस का नंबर्स यहाँ पे ज्यादा है, अगर सौ है और सौ है, दो सौ है, उसके बाद ये सेवेंटी फाइव है, यानी कि एटी सेवन आ जाएगा, टू एटी सेवन यहाँ पे आ जाएगा इन दोनों को ऐड करने पे। उसके बाद यहाँ पे प्लस क्या आना चाहिए, टू फोर्टी आना चाहिए, और यहाँ पे मुझे माइनस करना है, ठीक है, क्योंकि ये माइनस और ये माइनस की फैमिली को मैंने ऐड किया तो टू एटी सेवन आ गया। देन उसके बाद प्लस और माइनस का दो साइन है तो हमको करना क्या है, माइनस करना है, ठीक है, माइनस करना है। तो बड़े नंबर में से छोटे को माइनस करना है। सेवन में से जीरो माइनस करोगे तो सेवन आएगा, आठ में से चार गए चार आ जाएगा, लेकिन जो साइन लगाना है वो किसका लगाना है, बड़े नंबर का। तो बड़ा नंबर टू एटी सेवन है तो उसका साइन जो है माइनस है, तो माइनस फोर्टी सेवन आ जाएगा। तो इसका हमारा सिंपल जो आंसर आएगा माइनस फोर्टी सेवन, उसके बाद टू एटी यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन जो बात सत्रह की आ गई है तो सत्रह तो यहाँ पे हमारा नंबर छूट गया है, तो अब उसको कैसे सॉल्व करना है, ठीक है, तो उसको सॉल्व करना है, ये वाला सत्रह है ना, इसको तो हमने छोड़ दिया है, तो आगे उसको सॉल्व करेंगे। तो माइनस फोर्टी सेवन, वो तो इसको जब हम सॉल्व किया तब हमारा ये नंबर आया। अब सेवनटीन भी तो है, ये हमारा पूरा आंसर नहीं है यहाँ पे, ठीक है, तो उसको सॉल्व करेंगे। सेवनटीन यहाँ पे आ गया और यहाँ पे माइनस का टर्म है, यहाँ पे माइनस का साइन है ना, तो यहाँ पे minus forty seven divide by two eighty ऐसे आ जाएगा, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करना है, इसको सॉल्व करना है हमें कि जो सेवनटीन है ना उसको हम सिक्सटीन कर लेते हैं। सिक्स, सेवनटीन को क्या लिख सकते हैं हम लोग, सिक्सटीन प्लस वन लिख सकते हैं हम लोग। और ऐसा हमने क्यों लिखा, ऐसा हमने इसलिए लिखा क्योंकि यहाँ पर जो साइन है वो माइनस है, यानी कि आपने देखा होगा क्रॉस मल्टीप्लाई सेवनटीन इंटू टू एटी करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, फिर जो भी आएगा उसमें से हम फोर्टी सेवन माइनस करेंगे, तो वो ज़्यादा लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। इसको शॉर्ट फॉर्म में कैसे करते हैं, देखिए यहाँ पे सेवनटीन को हम तोड़ेंगे किसमें, सिक्सटीन और वन के फॉर्म में तोड़ेंगे, सिक्सटीन प्लस वन ऐड करने पे सेवनटीन आता है। अब इसको हमको करेंगे यहाँ पे, मतलब सिक्सटीन को डायरेक्ट नहीं लेंगे हम लोग, वन को लेंगे यहाँ पे, तो one minus forty seven divide by two eighty ऐसा करना है हमको। अब टू एटी को वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एटी ही आता है। अब टू एटी में से फोर्टी सेवन माइनस करना है तो क्या आ जाएगा मेरा सिक्सटीन 280 में से 47, ये क्रॉस मल्टीप्लाई 80 में से यहाँ पे ये क्रॉस जाएंगे, ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे तो 280 इंटू वन टू एटी, टू एटी माइनस फोर्टी सेवन तो कितना आ जाएगा 233, यही आएगा, ठीक है। तो 233 एंड उसके बाद मेरा क्या आ जाएगा 280, नीचे नीचे जो डिनोमिनेटर में रहता है उसको हम सेम एज इट इज लिख लेंगे और ये क्रॉस मल्टीप्लाई करके मैंने इसको माइनस कर दिया, ये आपको समझ में आ गया होगा। तो ये हमारा जो है ये फाइनल हमारा आंसर इसका आ गया है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये हर किसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। स्कूल लेवल पे है या फिर किसी competitive एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, SSC एजेंसी में इस टाइप के क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जाते हैं, बैंक एग्जाम में भी, क्लर्क एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। तो कैसा लगा वीडियो आपको, तो please like, share and subscribe the channel. So thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye, God bless you all, जय हिंद, जय भारत, टाटा, बाय बाय।